हेलो एवरीवन, तो कैसे हो सारे स्टूडेंट्स। कॉलेज की तलाश में जब हम आते हैं तो हमारे सामने एक और कॉलेज आता है जिसका नाम है यार UIET Chandigarh. इस कॉलेज के अंदर बहुत सारे बच्चे जो हैं वो एडमिशन्स लेना चाहते हैं क्योंकि ये टीयर वन का कॉलेज है और इसकी जो एन आई आर एफ रैंकिंग है वो 41 है, ठीक है। तो इस कॉलेज को लेना बहुत सारे बच्चे चाहते हैं, तो इसीलिए यार मैंने सोचा कि आप सभी के लिए इसके कट ऑफ एंड पूरा का पूरा कॉलेज रिव्यू आपको दे दूं कि यहाँ का प्लेसमेंट रिकॉर्ड कैसा है, क्या यहाँ का हॉस्टल फीस है, फीस स्ट्रक्चर की बात हो गई, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ क्या है, मतलब ऑल ओवर जो इस कॉलेज का हो सकता है ना वो सारी चीज़ आपको बताने वाला हूँ। क्योंकि यार जो उस कॉलेज का स्टूडेंट है उस कॉलेज के स्टूडेंट से सारा डेटा कलेक्ट हुआ है, तो सारी चीज़ें आप लोगों के सामने सारी सही निकलने वाली है, पूरी रिसर्च बेस्ड ये चीज़ें होने वाली हैं। ज़्यादा ना बात करते हैं, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक गुजारिश रहेगी आप लोगों के साथ यार कि आप जो है चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यार जो हमारी ये पूरी की पूरी कॉलेज रिव्यूज़ और जो भी काउंसलिंग प्रोसेस जैसे JAC Chandigarh के थ्रू ये मिलता है कॉलेज, तो सारी चीज़ हम लोग कराएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब आ जाता हूँ मेन चीज़ पे कि यार UIET Chandigarh का पूरा रिव्यू है। तो सबसे पहले यार इस कॉलेज स्टैब्लिश कब हुआ था ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यार ये कॉलेज हमारा जो है वो स्टैब्लिश हुआ था 2002 के अंदर, ठीक है। तो भाई लगभग 20 साल पुराना कॉलेज है, तो कोई नया कॉलेज नहीं है, 5-6 साल पुराना वाला, ठीक है। एंड इस कॉलेज का मैंने बता दिया टीयर वन कॉलेज है, जो कि यार आपको पता है टीयर वन के अंदर कौन से कॉलेज आते हैं जो सबसे बेस्ट कॉलेजेस होते हैं। एन आई आर एफ रैंकिंग देख सकते हो 41, बहुत सारे एन आई टी से भी ऊपर है इसकी रैंकिंग, ठीक है। बस इसका एक जो इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर एक डाउन साइड थोड़ी सी लगती है, that is यार 11 एकड़्स का कैंपस। ये कैंपस बहुत ही ज़्यादा छोटा है, तो बस एक ये थोड़ा सा इशू। वैसे यहाँ पे सारी लैब सब कुछ मेंटेन्ड है, सब कुछ दे रखा है। स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ के बारे में बात करूंगा तो ऑल are provided, but थोड़ा सा छोटा पड़ जाता है क्योंकि आजकल 11 एकड़ के स्कूल्स भी होने लग गए हैं, ठीक है ना, तो इसलिए थोड़ा सा वैसा रहता है। तो जब हमने ये बात कर ली, अब आ जाते हैं हम इसके एडमिशन प्रोसेस की तरफ कि भैया इसमें एडमिशन कैसे लिया जाएगा। तो देखो यार इसमें जो एडमिशन लेने का तरीका क्या है कि अगर आप बीटेक की मैं बात कर रहा हूँ तो JEE MAINS का एग्जामिनेशन सारे बच्चों ने दिया होगा, जो भी हमारे वीडियो देख रहा है। JEE MAINS के एग्जामिनेशन के थ्रू आपको ये कॉलेज मिलेगा। जो भी JEE MAINS में आपके रैंक आई है उसके बेस्ड पे यहाँ पे आपको कॉलेज मिल जाएगा। लेकिन बस JEE MAINS की रैंक से अप्लाई कैसे आप लोग करोगे, तो यार यहाँ पे हमारा आता है JAC Chandigarh, ठीक है। JAC Chandigarh का काउंसलिंग होती है, ठीक है, JAC Chandigarh की काउंसलिंग। और JAC Chandigarh की काउंसलिंग में आप जैसे ही रजिस्टर करोगे और रजिस्टर करने के बाद जाकर के आप इसकी पूरी काउंसलिंग के थ्रू इन कॉलेजेस को ले सकते हो। JAC Chandigarh के अंदर हमारे लगभग जो है चार कॉलेजेस आ जाते हैं, ठीक है ना। और इन चार कॉलेजेस के जो है अभी हमने मेन कैंपस को लिया है, that is the main campus of it, Chandigarh वाला।
ठीक है ना। तो JAC Chandigarh में ये चीज़ है, अगर आपको है कि JAC Chandigarh में आपको चॉइस फिलिंग में इशू आएगा, क्योंकि काउंसलिंग जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे तो आपको यार चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी, ऑर्डर लगाना पड़ेगा किस ब्रांच को ऊपर रखूं, किसको नीचे रखूं, कौन सा कॉलेज अच्छा है कौन सा बेकार है। तो अगर ये सब इशू ना हो, आप लोग चाहते हो कि यार मैं जो है बिल्कुल अच्छे से काउंसलिंग करके अच्छे कॉलेज में मेरी जो रैंक है उस कॉलेज में पहुंच जाऊं, तो अगर आपको चाहिए JAC Chandigarh का COUNSELLING SUPPORT, तो हमने पूरा COUNSELLING SUPPORT बना रखा है, जिसमें हम आपकी जो चॉइस फिलिंग है वो चॉइस फिलिंग हम लोग खुद से करेंगे। आपको ये नहीं है कि हम प्रेफरेंस भेज देंगे, ना ना ना, हम लोग खुद से चॉइस फिलिंग आपको करके देंगे। कुछ भी डाउट्स होते हैं ये सारी चीज़ जैसे ही आप परचेस करते हो तो then जाकर के आपके पास कॉल आ जाएगा। फिलहाल इसका प्राइस ट्रिपल नाइन है, बाद में जैसे ही ये काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी इसके प्राइजेस कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाएंगे, ठीक है, फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड हो जाएगा। तो चूज़ वाइजली, ठीक है, बस इतना कहना चाहूँगा। तो आपको पता चल गया एडमिशन प्रोसेस। अब इसके फ़ीस के ऊपर आ जाते हैं कि भैया इसकी फ़ीस क्या कुछ ज़्यादा है कम है। तो फीस की अगर मैं बात करूं तो यार इस कॉलेज की जो फीस रहती है वो यार वन लाख पर ईयर है, ठीक है। कुछ लोग बोलेंगे कम है, नाइन्टी थाउजेंड है, तो अदर फीसेस भी होती हैं, ठीक है। पाँच हज़ार आपको सिक्योरिटी फीस भी शुरू में ले लिया जाता है, five to five point five thousand के अप्रॉक्स। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगा आप लोगों का जो है फीस वन लाख पर ईयर, तो ऑलमोस्ट यार फोर लाख आपका फीस चला जाएगा इस कॉलेज का। अब देखो फीस की बात कर ली तो अब हॉस्टल की बात कर लेते हैं, फिर कट ऑफ्स की बात करेंगे, ठीक है ना। तो हॉस्टल की अगर बात करूँ तो यार इस कॉलेज में हॉस्टल्स आर प्रोवाइडेड, ठीक है। जहाँ होता है कि बहुत सारे कॉलेजेस में हॉस्टल प्रोवाइड नहीं करे जाते, इस कॉलेज के अंदर भले ही कैंपस छोटा सा है लेकिन भैया जी हॉस्टल्स इन्होंने बना रखे हैं, ठीक है ना। तो यार हॉस्टल्स आपको कितने हॉस्टल्स मिलेंगे, एट बॉयज़ के हॉस्टल होंगे या नाइन गर्ल्स के हॉस्टल होंगे, तो बहुत अच्छी बात हो जाती है। गर्ल्स टू बॉयज़ का रेशियो की अगर बात करूँ तो वन इस टू फाइव रहता है, यानी कि फाइव बॉयज़ पे एक गर्ल्स होती है, ठीक है। तो रेशियो अच्छा है यहाँ का, वरना कॉलेजों के तो sixty is to three, forty five is to ten ऐसे वाले रेशियो रहते हैं, यहाँ बड़ा अच्छा रेशियो है, ओके। अब जो है इस कॉलेज में यार हॉस्टल की फ़ीस कितनी पड़ेगी। हॉस्टल लाइफ तो अच्छी है, चलो सब कुछ है यहाँ पे, आप, अ, जो है जॉइंट में भी रह सकते हो, ऐसा नहीं है कि सिंगल सिंगल ही रहना है, ठीक है ना। तो हॉस्टल्स जो है, हॉस्टल्स में जाकर के कितनी फ़ीस पड़ेगी तो मैं आपको बता देता हूँ। आप लोगों को यार पर सेमेस्टर, ठीक है ना, ये पर सेमेस्टर की है फ़ीस, तो पर सेमेस्टर मेस वेस सब मिला करके इतने रुपए आपके लग जाएंगे, nine thousand three hundred seventy rupees आपके लग जाएंगे हॉस्टल के। तो बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव है, यानी कि पूरे ईयरली लगभग twenty thousand, nineteen to twenty thousand के अप्रॉक्स पड़ेगा। तो बहुत अच्छी बात है, यानी कि अगर आप चार साल रहने वाले हो तो लगभग अस्सी हज़ार, तो चार लाख ये और ये तो पाँच लाख के बजट में बहुत बढ़िया है, ठीक है ना। आपको वहाँ पे क्या चीज़ें मिल रही हैं, अभी प्लेसमेंट्स पे भी बात करूँगा मैं, बट इससे पहले एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करते हैं क्योंकि वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात कर रहा हूँ तो देखो यहाँ पे हमारे पास ब्रांचेस कौन-कौन सी होती हैं, सबसे इंपॉर्टेंट हम हो जाता है ब्रांचेस। तो यहाँ पे कंप्यूटर साइंस मिल जाती है हमें, IT मिल जाता है, ईसी मिल जाता है, ट्रिपल ई मिल जाता है, मैकेनिकल मिल जाती है, बायोटेक्नोलॉजी मिल जाता है। तो ये हमारी एक दो तीन चार पाँच छः टोटल सिक्स ब्रांचेस हमें इस कॉलेज के अंदर देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगर मैं इसके बाद बात करूँ तो हमारी ये कट ऑफ्स है। तो ये सबसे पहली चीज़ तो आप लोगों की जो जो ऑल इंडिया रैंक आने वाली है वो चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। कोई भी कैटेगरी रैंक यहाँ पे नहीं लिख रखी है, ठीक है। और इस कॉलेज का मैं बता देना चाहूँ, सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि यहाँ पे जो है फ़ायदा मिलता है बच्चों को ऑल इंडिया कोटा का, ठीक है। यानी कि आप कहीं की भी स्टेट के हो तो ऑल इंडिया कोटा के थ्रू आप इसमें एडमिशन्स ले सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप पंजाब वाले हो तो कुछ अलग चीज़ हो जाएगी। ऑल इंडिया कोटा का यहाँ पे बहुत अच्छा सिनेरियो है। तो मैंने जो रैंक्स लिखी है वो सारी ऑल इंडिया की लिखी है, क्योंकि बच्चे ज़्यादातर बहुत सारे बाहर से आने वाले हैं। तो यहाँ पे दो रैंक्स लिख रखी है, ठीक है ना। ये ऑल इंडिया का हो गया, यानी कि कोई भी बच्चा हो, चाहे वो दिल्ली से हो, चाहे वो हमारा किसी भी स्टेट से हो, बिहार से, तो उस सब के लिए एप्लीकेबल है। यानी कि इतनी रैंक है तो उनको ये वाली ब्रांच मिल जाएगी। ये जो मैंने लिख रखा है लगभग बिल्कुल लास्ट राउंड का लिख रखा है, ठीक है। तो आप इसको मान सकते हो कि इतने पे लगभग बंद हो जाती है। तो यहाँ ये क्या है, ओपनिंग रैंक, ठीक है ना, कि जब ये स्टार्ट हुआ था तो हमारा कितने पे खुला था, ठीक है। और ये हमारा क्या है, क्लोजिंग रैंक, ठीक है। मैं जल्दी से बता देता हूं क्योंकि इसमें टाइम वेस्ट करना हमें नहीं है, क्योंकि आपको दिख रहा है स्क्रीनशॉट ले लोगे। थोड़ा सा मैं सिनॉप्सिस देता हूं। कंप्यूटर साइंस का यार हमारा 15,597 जाता है फॉर ओपनिंग रैंक, यानी कि मेनली आपको ध्यान देना है क्लोजिंग। तो 36,000 तक अगर आपकी रैंक है और आप इस कॉलेज के अंदर आना चाहते हो तो 36,000 रैंक पे आपको ये कॉलेज मिल जाएगा। ऐसी IT की बात करूँ तो यार ओपनिंग रैंक 36,000 थी, क्लोजिंग 49,000 थी। सबकी मैं क्लोजिंग की बात कर लेता हूँ। एसी जो है 61,000 तक गया है, ट्रिपल ई 82,000 तक गया है। देख सकते हो यार मैकेनिकल इंजीनियरिंग कितना ज़्यादा गया है, ठीक है, 1,08,569, तो ये बहुत ज़्यादा गया है, ठीक है। और अगर लास्ट में बात करूँ तो बायोटेक्नोलॉजी, तो वो तो हमारा है टू लाख नाइनटी नाइन, लगभग थ्री लाख से अप्रॉक्स चला गया है। तो अगर आपको इस कॉलेज के अंदर बस एंट्री लेनी है, कोई सी ब्रांच लेनी है, तो अगर आपके 3 लाख रैंक तक भी है, ईजिली आपको मिल जाने वाली है। तो I hope so कि आपको कट ऑफ क्लियर हो गई होगी। और अगर डिटेल्ड और भी चाहिए, ठीक है, कि कैटेगरी का कुछ फ़ायदा वायदा तो बना देंगे, ठीक है, कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ लेना। तो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई। अब आ जाते हैं इस कॉलेज के प्लेसमेंट्स के ऊपर। किसी भी कॉलेज में जा रहे हैं तो यार वहाँ की प्लेसमेंट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती है, क्योंकि अगर प्लेसमेंट्स हमारी अच्छी नहीं होगी तो फिर हम उस कॉलेज में जा क्यों रहे हैं, क्योंकि सारे बच्चों को कंसर्न रहता है कि प्लेसमेंट कैसी है उस कॉलेज की। तो इस कॉलेज की प्लेसमेंट की बात करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ यार आपको बहुत जगह देखने को मिलेगा कि यार 42 लाख का हमारा जा रखा है यहाँ पर प्लेसमेंट, ठीक है। तो मैं आपको बता देना चाहूँगा, इसलिए बोलते हैं कि अंदर की बातें यार हम लोगों से पता चल पाएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब रखा करो। 42 लाख जो है वो यार हमारा ऑफ कैंपस का है, ठीक है। ऑन कैंपस ऑफ कैंपस क्या होता है, देखो ऑन कैंपस का मतलब होता है कॉलेज के अंदर जो रिक्रूटर्स आए उन्होंने जो पैकेज ऑफर किया वो दैट इज ऑन कैंपस. अगर जो बच्चा है वही सेम कॉलेज का बच्चा बाहर जाकर के कहीं अप्लाई करता है, उसकी प्लेसमेंट लग जाती है, तो कॉलेज वालों को शो करना होता है क्योंकि जिससे अच्छा पैकेज दिखे, तो इसलिए वो क्या करते हैं ऑफ कैंपस वालों का भी शो कर देते हैं। तो ये हमारा क्या है 42 लाख का ऑफ कैंपस। लेकिन हमारा जो 30 लाख का है अमेजन ने दिया था वो हमारा जो है वो यार ऑन कैंपस है। अमेजॉन यहाँ पे विजिट करती है और 30 लाख का पैकेज देती है, तो बहुत अच्छी बात हो जाती है कि यार यहाँ के बच्चे इतने ज़्यादा फोड़ रहे हैं, ठीक है ना। तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात होगी। अगर इस कॉलेज का तो ये बात कर लिया हमने, लेकिन सब बच्चों की 30 लाख की तो नहीं लग जाती है।
एवरेज पैकेज कितना है, क्योंकि अगर हम जा रहे हैं तो हमें एवरेज पैकेज पता होना चाहिए क्योंकि उसके आसपास ही हमारी प्लेसमेंट लगेगी। अगर हम लोग मेहनत करेंगे हमारी भी उसके आसपास लग जाएगी, 8-10 लाख जो भी लगेगी, ठीक है। तो एवरेज पैकेज यहाँ का बड़ा अच्छा है, 6.5 से लेकर के लगभग 6.9 लाख के बीच में आप लोगों को एवरेज प्लेसमेंट देखने को मिलता है। तो बहुत बढ़िया प्लेसमेंट है यार, placement records are very good. इस कॉलेज के अंदर बहुत ही बड़ी कंपनीज आती हैं, अमेजॉन हो गई, एयरटेल हो गई, सैमसंग हो गया, इन्फोसिस हो गए, तो ये सारे बहुत सारे रिक्रूटर्स हैं, ठीक है, जो आपको यहाँ पे आकर के प्लेसमेंट्स दे देगी। तो इसमें आपको कोई भी इशू नहीं होने वाला प्लेसमेंट के अंदर, मैं बात बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आप प्लेसमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हो तो ये कॉलेज अच्छा है, बहुत अच्छा है, ठीक है ना। और आपको पता है इसकी रेपुटेशन क्या है, बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो ये तो हमारी सारी बातें हो गई, प्लेसमेंट की बात मैंने कर ली, बहुत अच्छा है। नेक्स्ट यार, आप कॉलेज जा रहे हैं तो बस यार प्लेसमेंट के थ्रू ही नहीं है होगा सब कुछ, हमें थोड़ा मौज मस्ती भी चाहिए। तो स्पोर्ट्स के अंदर हम जाएंगे तो क्या स्पोर्ट्स खेलने के लिए हमारे पास सारी चीज़ें प्रोवाइडेड हैं कि नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्रिकेट खेलने का मौका मिलता है, फुटबॉल, बैडमिंटन, वॉलीबॉल, तो लगभग सारे गेम्स आपको खेलने को मिल जाते हैं। तो अगर आपका ऐसा कोई इशू नहीं होने वाला कि यार मैं जा रहा हूँ तो वहाँ पे कोई मेरे को इशू हो जाएगा, ये नहीं खेल पाऊँगा, वो नहीं खेल पाऊँगा, तो सारी चीज़ प्रोवाइडेड है, ठीक है। तो अगर मैं लास्ट चीज़ बात कर लूँ तो यहाँ पे फेस्ट होता है क्या, तो यस, बहुत बड़ा फेस्ट होता है, बहुत मज़ा आने वाला है। उस फेस्ट का नाम है गूंज, ठीक है ना। तो वो बहुत अच्छा फेस्ट होता है इस कॉलेज का। बहुत सारे यार बाहर बाहर के कॉलेज वाले बच्चे भी यहाँ पहुँचते हैं क्योंकि यार होता ही इतना शानदार है। आ जाता हूँ मैं कंक्लूजन की तरफ कि यार कि ये कॉलेज हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। बिल्कुल लेना चाहिए कॉलेज, because placements इस कॉलेज की अच्छी है और ज़्यादातर बच्चे प्लेसमेंट्स देखते हैं। स्पोर्ट्स फैसिलिटीज सारी चीज़ प्रोवाइडेड है एंड आप लोग देख सकते हो कट ऑफ भी इसकी हाई जाती है, कोई ईजी नहीं है इसमें एडमिशन लेना, ये भी ठीक है, ये भी कोई ईजी टास्क नहीं है इसमें एडमिशन लेना। Jac Chandigarh के थ्रू आपको एडमिशन्स मिलने वाले हैं। तो अगर आपको Jac Chandigarh की काउंसलिंग करवानी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, go and check it out and join it, क्योंकि अगर आपसे अभी से ज्वाइन कर लोगे तो आपके लिए बिल्कुल फ़ायदा हुआ कि कुछ भी मिस नहीं हो पाएगा आपसे, वरना आपको पता है वीडियोस और इन सब के थ्रू आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन होती है और समझ नहीं आ पाता है सारी चीज़ें हम लोगों को, इसलिए ज्वाइन कर लो। और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए थे तो जल्दी से जाकर के चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।